हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका, welcome back to Maprii world. तो आज मैं आप सबके संग शेयर करने जा रही हूं एक धमाकेदार रेमेडी जो इन गर्मियों में बहुत ही काम आने वाली है आप सबको। अब हम सबको पता है कि हर दिन आप डीआईवाई फेशियल्स नहीं कर पाएंगी, तो लेकर आई हूं ऐसा सॉल्यूशन जो आप हर दिन कर सकेंगी चुटकियों में और आपका स्किन बनेगा इंस्टेंटली फेयर एंड ग्लोइंग। तो इंस्टेंट ग्लो और फेयरनेस के लिए ये बेस्ट एंड बेस्ट रेमेडी है। और सबसे अच्छी बात ये है कि ये सारी चीजें आती हैं आपके किचन से, तो किचन में रखी चीजों का बहुत ही अच्छा यूज हो सकता है, बहुत ज्यादा यूजफुल होता है ये हमारा स्किन के लिए, स्पेशली स्किन ग्लो या स्किन फेयरनेस की बात हो या टैन रिमूवल की बात हो। अभी गर्मियों में टैनिंग से हम सब परेशान हैं, डार्क स्पॉट, ब्राउन स्पॉट से परेशान हैं हम सब, ब्लेमिशेस से परेशान हैं, पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन है, एक्ने मार्क्स है, इन सबसे हम चाहते हैं छुटकारा। तो ये सारी समस्याओं का एक संग, जी हाँ, टैनिंग, आपकी pigmentation, blemishes, dark spot, brown spot जो है, आप glowingskin अचीव करना चाहती हैं, आपको चाहिए आपका स्किन इंस्टेंट ग्लो करे, तो अगर आप पैसा नहीं खर्च करना चाहती है, आपको लगता है कि पार्लर्स में बहुत ज्यादा आपको कॉस्ट देना पड़ रहा है, हैवी केमिकल पीलिंग्स या पार्लर सीटिंग्स या क्लीनअप्स या फेशियल्स लेने से अच्छा है घर पे रखी चीजों से ऑर्गेनिक वे में नेचुरली रेडी करें। आज का रेमेडी जो है वो है हमारा Face wash. जी हाँ, हम लोग नेचुरल डीआईवाई Face wash, इसे उपटन Face wash भी कह सकते हैं, तो आज रेडी करने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं वीडियो में आगे की उपटन Face wash या summer season special skin rejuvenating face wash कैसे बनाते हैं घर पे और पाते हैं इस तरह का ग्लोइंग और हेल्दी स्किन। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं आगे। अगर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं ताकि वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। फ्रेंड्स एंड फैमिली के संग मेरे वीडियोस को कर दे शेयर, लाइक करें, कमेंट करें and stay connected with me. तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने ले लिया है क्लीन बाउल और उपटन Face wash बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं ले रही हूँ।
तो multanni mitti में ऑयल एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो इफेक्टिवली ट्रीट करता है ऑयल स्किन को, एक्ने को। इसमें anti bacterial, anti microbial properties होती है जो ट्रीट करता है माइनर स्किन इन्फेक्शंस को भी, सनबर्न्स को भी, सन इन्फेक्शंस को भी। multani, multanni mitti में काफ़ी अच्छी जो है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, आपके स्किन को सॉफ्ट स्मूथन बनाता है और आपके स्किन को ब्राइटन अप करता है और देता है अनोखा ग्लो। तो हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है नीम पाउडर। जी हाँ, इसमें हमने यूज़ किया है नीम पाउडर। अब नीम पाउडर में होता है एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी, ये बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, ये इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपके एक्ने को हील करता है, आपके एक्ने पिंपल मार्क को रिड्यूस करता है, पिगमेंटेशन और ब्लेमिशेस को रिड्यूस, रिड्यूस करता है, साइंस ऑफ एजिंग को में भी बहुत यूज़फुल होता है, आपके एक्ने के चेहरे पे तो सही फाइट करता है।
और इसके बाद मैं ले रही हूँ एल्प्स गुडनेस का रोज़ पाउडर। अब रोज़ पाउडर भी जो है एंटी एजिंग और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है। स्किन का जो रेडनेस है वो दूर होता है, जो आपको हो जाएगा अभी गर्मियों में जो जनरली टैनिंग की वजह से होता है या सन बर्न के वजह से होता है, तो वो काफ़ी अच्छे से ये दूर करता है और क्लियर करता है आपके स्किन को। तो यहाँ मैंने multanni mitti ले ली थी, मैंने ले लिया नीम पाउडर, मैंने ले लिया रोज़ पाउडर। बहुत इंपॉर्टेंट है रोज़ पाउडर, अगर आपके पास नहीं है तो आप रोज़ पेटल को ड्राई करके भी यूज़ कर सकते हैं, कोई इसमें टेंशन वाली बात नहीं है। घर पे बनाओगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। ये हो गया। अब उपटन की बात हो रही हो और बात हल्दी की ना हो तो यहाँ मैंने वाइल्ड turmeric ले लिया है, जिसे कर्क्यूमिन भी कहते हैं। तो ये आप हर तरह के स्किन प्रॉब्लम्स से लड़ता है, इम्प्रूव करता है स्किन कॉम्प्लेक्शन को, एक्सेस ऑयल रिमूव करता है, आप आपके स्किन के एक्ने पिंपल को ट्रीट करता है, आपके स्किन को एक ग्लोइंग इफेक्ट देता है। तो ये मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, हमेशा ही यूज़ करती हूँ। तो ये I think मेरा फिनिश हो गया है, तो फिर भी मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून तो ले ही लिया है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स हल्दी के बाद मैं यहाँ ले रही हूँ orangepeel पाउडर। और ये देखिए ये मेरा होममेड orangepeel पाउडर है, मैंने घर पे बनाया है। ये मैं यहाँ पर दो स्पून ले रही हूँ भर के। और सारे इंग्रेडिएंट्स ही बहुत ही पावरफुल हैं आपके स्किन टैनिंग को, सन बर्न को दूर करने के लिए, डार्क डार्क स्किन को दूर करने के लिए, ब्लेमिशेस हटाने के लिए, डार्क और ब्राउन स्पॉट को रिमूव करने के लिए, पिगमेंटेशन से लड़ने के लिए, स्किन को ब्राइटर एंड फेयरर लुक देने के लिए आज इंस्टेंट ग्लो मिलता है आपको उसको लगाने से। और सबसे अच्छी बात है कि all this you are getting it naturally without any kind of chemical. ये हो गया। अब एक और चीज़ जो मैं ऐड करूँगी और आप सबको भी करना चाहिए, आपके पास ज़रूर होना चाहिए और ये घर के किचन पे इजीली अवेलेबल होता है। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ मैंने कंटेनर में स्टोर कर रखा है क्योंकि मैं अपने डी आई वाइज में से यूज़ करती हूँ। अब ये पाउडर कौन सा पाउडर है मैं बता दे रही हूँ। इसमें जो है मैंने इक्वल अमाउंट में जैसे यूज़ किया था, लाइक हाफ कप ऑफ मसूर दाल, रेड लाल मसूर दाल जो है वो यूज़ किया है। हाफ कप जो है वो जो गोटे गोटे वाली जो मूंग दाल होती है, छिलके वाली जो मूंग दाल होती है वो डाला था। और वन फोर्थ कप ऑफ जो है ड्राई कोकोनट डालकर ये ग्राइंड करके मैं रखती हूँ, स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो ये वन टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा लेंगे। और अगर आपके पास ड्राई कोकोनट नहीं है कोई टेंशन नहीं है, दालें तो ईजिली मिल जाती है घरों पे, तो दाल तो ईजिली अवेलेबल होता है। तो ये देखिए ये मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और आज हम बना रहे हैं उपटन Face wash, राइट। और ये आपको दुल्हन जैसा निखार देने वाला है। अभी शादी पार्टी फंक्शंस का टाइम आ रहा है, आप फेशियल्स के लिए, डीप क्लेंजर क्लेंजिंग के लिए, आप ब्लीच के लिए आप वेट नहीं कर सकती और कराना भी नहीं चाहिए बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स। ये सारी चीज़ें आप नेचुरली ट्रीट करो स्किन को ना, तो आप भी हैप्पी रहोगे, आपका स्किन भी हैप्पी रहेगा और आपके पैसे ही बचेंगे। यहाँ पर I think hardly ten rupees का खर्च आया होगा एक Face wash, एक बार Face wash जब हम करते हैं इससे तो। अब ये आपका जो है रेडी हो गया है ड्राई Face wash. अब इसको यूज़ कैसे करना है ये बताएंगे। तो हमारा उपटन Face wash रेडी हो गया है। इसे यूज़ करने का तरीका चलिए मैं आपको आगे बताती हूँ। देखिए मैंने जो Face wash है वो इस तरह से एक एयर टाइट कंटेनर में जो है स्टोर कर दिया। और जब यूज़ करना होता है तो मैं क्या करती हूँ, उसे ओपन कर लेती हूँ और मैं ले लेती हूँ अपना बाउल। उसमें मैं वन टेबल स्पून भर के डाल देती हूँ। मॉर्निंग में सबसे पहले सुबह उठते के संग मैं यही करती हूँ। गर्मियों में सारे स्किन प्रॉब्लम का एक ही है। इस उपटन Face wash को आप चाहें तो दही मिक्स करके लगा सकते हैं, कच्चा दूध मिलाकर लगा सकते हैं, और अगर कुछ भी नया मिले तो गुलाब जल, गुलाब जल नहीं मिलता है तो पानी, आप ये ये तरीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सोप बेस आता है, सोप बेस बनाकर आप इसमें डाल दें और इसे स्टोर कर ले तो वो भी एक तरीका आता है। और नहीं तो एक सबसे इजी और आसान तरीका बता रही हूँ कि आपका, आपके यहाँ जो सस्ती और जो बहुत कम काम करने वाली जो Face wash है, जो जनरली बोलते हैं कि आपके स्किन से डेड सेल रिमूव करेंगे ये वो एक्स वाई जेड, उस Face wash को जो है पावरफुल बनाता है ये हमारा ड्राई फेस पैक। तो इस फेस पैक में मैं मिला रही हूँ अपना ऑर्डिनरी सा Face wash, आप देख रही हैं। और बस अब आपको इसे एक मिक्स दे देना है और उसके बाद आपको इसे हैंड में लेकर पानी के मदद से यूज़ कर लेना है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा फ्रेंड्स। ये देख रहे हो, तो यहाँ हमारा Face wash जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा उपटन Face wash रेडी है। अब, अब इसे जो है अप्लाई करेंगे सबसे हाथ में लेके। पहले आप चेहरे को हल्का सा वेट कर लें और अगर उससे भी आपको लग रहा है कि अब परेशानी आ रही है तो दोनों हाथों को पानी से वेट करके अच्छे से मिक्स करें, जैसा कि आप Face wash हाथ में लेते ही देखिए मतलब अच्छे से मिला लेना है दोनों हाथ में, बिल्कुल सोपी सोपी हो जाएगा और बहुत ही सेटिस्फाइंग रिजल्ट देता है। अब देखिए मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ अपने फेस पे। बिल्कुल सुबह का टाइम है ये, मैंने जब शूट किया है अर्ली मॉर्निंग में, जब उठने के बाद, जब फ्रेशन अप होने के बाद मैं जो है अपना फेस क्लीन करती हूँ तो उस टाइम मैं ये कर रही हूँ और आपको लाइव दिखा रही हूँ। ये लाइव आपको देखने मिल रहा है, आप देख सकते हैं मैंने आपके
सामने जो है मेरे चेहरे पे कोई भी मेकअप नहीं था और उसके बाद मैं फिर ये Face wash कर रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ उसका रिज़ल्ट और बहुत ही वंडरफुल रिज़ल्ट आता है आपके बेकार से Face wash, सस्ते से Face wash में अगर ये जादुई चीज़ ऐड हो जाती है ना, ये ड्राई उपटन Face wash, तो आपको मिल जाता है अमेजिंग सा रिज़ल्ट हज़ारों के फेशियल के बराबर, वो भी घर पे चुटकियों में बिना ज़्यादा ताम झाम किए हुए। और ये फेस पैक जो है बहुत ईजिली स्टोर कर सकते हैं। चलिए इसे वॉश कर लेते हैं पानी से। ऐसा मैं आपके आप देख सकते हैं मैं आपके सामने जो है अभी फेस जो है अपना धोऊँगी, ये Face wash मैंने लगा लिया है और ये मैं वॉश कर रही हूँ, अच्छे से वॉश कर लेना है। और आप दिन में दो बार भी यूज़ कर रही हैं ना तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। और ये आप जो है बहुत दिनों तक स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में बनाकर। सबसे अच्छी बात तो इसकी ये है और नेचुरली आपको घर पे मिल रहा है ये चीज़, तो और क्या ही चाहिए आपको। सारे ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, आपके चेहरे पे इस तरह से अब ग्लो दे रहे हैं, टाइटन अप कर रहे हैं, पिगमेंटेशन हटा रहे हैं, ब्लेमिशेस हटा रहे हैं। ये देखिए, wow, this is called real result. आप देख सकते हैं आपके सामने एक ज़रा सा मेकअप नहीं है, अभी जस्ट मॉर्निंग का टाइम है, मैंने Face wash किया है और no makeup at all, kajal, liner कुछ भी नहीं, इनफैक्ट हेयर डूज भी नहीं है। और मैं जस्ट जो है बन बनाकर मैंने Face wash किया आपको लाइव दिखाने के लिए और आप देखिए रिज़ल्ट। तो फ्रेंड्स अमेजिंग रिज़ल्ट है, ऐसा कि आप देख सकते हैं ये जो रिज़ल्ट ये आपको कहीं दिखने नहीं मिलेगा, वंडरफुल रिज़ल्ट।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा कि कितना अच्छा लाइव मैंने आपको करके दिखाया कि इंस्टेंट ग्लो मिल जाता है स्किन को इस तरह से without any kind of makeup. तो अगर आपकी भी इच्छा है कि आपका स्किन भी इस तरह से ग्लो करता रहे हमेशा, तो आप मेरे बताए हुए इस नेचुरल उपटन Face wash को यूज करें और इस गर्मियों को जो है टैनिंग को भूल जाए इस गर्मियों में कि टैनिंग क्या चीजें होती हैं, स्किन जो है कालापन क्या होता है और स्किन के जो डार्क स्पॉट्स है, ब्राउन स्पॉट्स हैं वो भी करेक्ट होंगे, ब्लेमिशेस भी जाएँगी, पिगमेंटेशन भी, भी काम करेगा, स्किन टाइटन अप भी रहेगा, ग्लोइंग भी रहेगा। और इस Face wash का सबसे अच्छा पार्ट बता दूं क्या है, ये इस तरह से आप किसी भी एयर टाइट डिब्बे में स्टोर कर सकते हैं, जैसे मैंने किया, आप देख सकते हो। और ये महीनों तक आप बनाकर स्टोर कर सकते हैं क्योंकि इसमें हमने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट ऐड ऑन किए हैं, कोई झंझट नहीं है कि आपको फ्रीजर में रखना है, रेफ्रिजरेट करना है, एक ही वीक का बनेगा, ये सारी झंझट इसमें नहीं है। वन टाइम रेडी करें फिफ्टीन डेज ट्वेंटी डेज का और उसको यूज करते रहे, कोई भी टेंशन नहीं होगा। और साथ में मैंने जैसे बताया कि इस पर्टिकुलर पाउडर को जो उपटन पाउडर बनाया है या Face wash जो हमने बनाया है ड्राई, इसको आप दूध के संग अप्लाई कर सकती हैं, आप चाहें तो इसे रोज वाटर के संग अप्लाई कर सकती हैं, आप चाहें तो पानी के संग अप्लाई कर सकती हैं, या थोड़ा खर्च करना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं। आप सोप बेस आता है मार्केट में, किसी भी सोप बेस को लें, उसको जो है आप थोड़ा देरी थोड़ी देरी के लिए गैस पे रखते हैं, वो लिक्विड बन जाता है, उसमें इसको ऐड करते हैं, उसके बाद ये बिल्कुल ही लिक्विड फॉर्म में रेडी है जस्ट यूज करने के लिए। और अगर आप चाहती है कि नहीं ये सारी चीजें नहीं करनी है तो अपना कोई सा भी सस्ता सा Face wash जो है इसमें ऐड ऑन करें, मिलाएं, जैसे मैंने करके दिखाया था, मैंने अपने फालतू सा Face wash को इसमें मिला दिया और उसको मिला के मैंने यूज किया, आप देख सकते हैं कोई साइड इफेक्ट नहीं होता क्योंकि वो Face wash तो पहले से यूज कर रही हैं। लेकिन उस Face wash में जो भी कमियां थी, जिस वजह से आपका स्किन ड्राई हो गया था, आपके एक्ने मार्क्स नहीं जा रहे थे, आपका स्किन आप खींचा खींचा महसूस कर रही थी, कालापन पे, पे या टैनिंग पे कोई इफेक्ट नहीं हो, कोई भी जो है वो Face wash कोई भी काम नहीं कर पा रहा था और आपको लग रहा था कि कुछ एक्स्ट्रा आपको चाहिए, और इन गर्मियों में अपने चेहरे को खिला खिला रखने के लिए, निखरा निखरा रखने के लिए, glassskin जैसा ग्लो पाने के लिए अगर आप चाहती हैं तो आप अपने किसी भी फालतू सस्ते Face wash को इस हमारे D I Y natural ubtan face wash संग मिक्सअप करें, जैसे मैंने किया, और जस्ट अप्लाई करें, धो लें और पाई इस तरह का ग्लो जैसा कि आपने मेरे स्किन पे अभी देखा है, जैसा मैंने आपको लाइव करके दिखाया। तो लाइव रिजल्ट है और आप क्या चाहिए, मैं लाइव करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल इंस्टेंट ग्लो मिलता है। इसलिए मैं ये भी कहती हूँ कि ये 1 wash challenge है गाइस, आप एक बार इसे अप्लाई करके देखो तो फिर उसके बाद आप बोलोगे कि नहीं this is it, ये बिल्कुल सही है, कोई झंझट नहीं है। Face wash नहीं मिक्स करना चाहते, इसको सिंपली पानी के संग लगा लीजिए और कुछ नहीं करना है, and then see the result. और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि सारे नेचुरल चीजें हैं आपके किचन में उपलब्ध और आपको जो है किसी भी तरह का साइड इफेक्ट नहीं होगा। यस, इस, ये सारे स्किन टाइप के लिए है, हम सब यूज कर सकते हैं। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज किए हैं इसके बारे में मैंने आपको बताया है। तो आपके ओपन पोर्स से, पिगमेंटेशन से, ब्लेमिशेस से लेकर एक्स्ट्रा ऑयल प्रोडक्शन से लेकर टैनिंग से लेकर स्किन कालापन से लेकर सारी समस्याओं का निदान आपको जो है इस Face wash में मिल जाएगा। तो ये उबटन Face wash आपको दिन में अगर आप दो बार भी लगाती हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे आप मॉर्निंग में Face wash करते हैं, नाइट आवर में Face wash करते हैं, उसे, इसे अपने रूटीन में शामिल करिए and then you will see the result of this natural ubtan face wash. तो I hope friends आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं ताकि वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। फ्रेंड्स एंड फैमिली के संग मेरे चैनल को कर दे शेयर, लाइक करें, कमेंट करें and as I always say stay connected with me. See you in the next video. तब तक के लिए stay healthy, be happy, good day. Do subscribe my channel. Bye bye.